नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके चैनल GANIT & GS में। दोस्तों हम लोग कक्षा 8 की गणित लगा रहे हैं, प्रश्नावली संख्या 11.2। ठीक है दोस्तों, हम लोग 7 प्रश्न तक लगा चुके हैं, देखते हैं आठवां प्रश्न क्या कहता है। कह रहा मोहन एक समलंब के आकार का खेत खरीदना चाहता है। इस खेत को नदी के साथ वाली भुजा सड़क के साथ वाली भुजा के समानांतर, समलंब चतुर्भुज में दोस्तों दो भुजाएं समानांतर होती है, ठीक है, इसमें ये दोनों भुजाएं हैं, एक सड़क के साथ जो है और एक नदी के साथ, ठीक है, और लंबाई में दुगनी है, यानी दोस्तों अगर इसकी लंबाई है एल एल तो ये हो जाएगी दो, दो एल, ठीक है दोस्तों, ये एल है तो ये दो एल है लंबाई में, दिया हुआ है यहाँ पे, लंबाई में दुगनी है जो नदी के साथ वाली है। लिखा है नदी के साथ वाली भुजा सड़क के साथ वाली भुजा के समानांतर है, ठीक है, और लंबाई में दुगनी है। यदि इस खेत का क्षेत्रफल 10,500 मीटर स्क्वायर दे रखा है, क्षेत्रफल दोस्तों हमें दे रखा है, और दो समांतर भुजाओं के बीच की लंबवत दूरी, और ये लंबवत दूरी भी दे रखी है 100 मीटर, तो नदी के साथ वाली भुजा की लंबाई ये हमसे पूछ रहा है टू एल। ठीक है दोस्तों, क्षेत्रफल क्या होता है समलंब चतुर्भुज का? जी हाँ दोस्तों, 1/2 गुणे जो समांतर भुजाएं हैं उनकी लंबाइयों का योग, यानी यहाँ पे एक एल है, दूसरी समांतर भुजा है दो एल, इनका योग और लंबवत दूरी, लंबवत दूरी। ठीक है दोस्तों, ये होता है क्षेत्रफल। और क्षेत्रफल क्या आ जाएगा, 1/2, ये आ जाएगा दोस्तों तीन एल, लंब हमें दे रखा है 100, क्या हो गया दोस्तों, 2 से इसको काट दिया, मान लीजिए 50 हो गया, 50 तिया डेढ़ सौ एल, और हमें क्षेत्रफल दे रखा है 10,500, एल बराबर 10,500 भागे 150, जीरो से जीरो कट गया दोस्तों, 5 से काटे तो, या 15 से काट देते, 15 सत्ते एक सौ पाँच, सत्तर, एल आ गया दोस्तों 70 मीटर। ये क्या आया है हमारा दोस्तों, एल आया, एल आया है ये, यानी ये वाली भुजा जो सड़क के साथ है वो है 70 मीटर। मगर दोस्तों हमसे पूछा गया है नदी के साथ वाली भुजा की लंबाई। ज़्यादा एक्साइटमेंट में हम लोग क्वेश्चन में थोड़ा गलती कर सकते हैं, कभी हम 70 ही आंसर मार के आ जाएं। हमसे पूछा गया है टू एल, एक सौ चालीस मीटर दोस्तों, नदी के साथ वाली भुजा दुगनी है, 140 मीटर आंसर हो गया। धन्यवाद दोस्तों।